मुरंद शेहर में अंटी करप्शन टीम ने बड़ी कारवाई करते हुए एक कानून गो और लेकपाल को रिश्वत लेते हुए रंगे हातों गिरफतार किया है मामला याकोब पुर गाउं का है जहां कानून गो और लेकपाल ने एक किसान से चकबंदी के रिपोर्ट बनाने के एवज में एक लाख रुपए की रिश्वत की मांग की थी और बीस जार रुपए किसान से ले भी चुके थे लेकिन दोनों ही करमचारी लगातार किसान पर और पैसे देने का दबाव बना रहे थे जिसके बाद परिशान होकर किसान ने अंटी करफशन टीम से शिकायत की और टीम के शिकायत के बाद कारवाई करते वे दोनों कानून गो और लेकपाल को गिरफतार कर लिया जो कि पहले भी दे चुका बीस हजार मेने हाथ देगें रंगे हाथों पकड़ी गए टीम द्वारा किसने पकड़ा रंगे हाथों ये टीम है मेरट से आई एंटीकनिश्नु तीम आपने क्या सिकात करी थी मैंने सिकात ये करी जी मेरे संदर्व सुदान्य के लिए एक लाग सब्सक्राइब करने के लिए अधिकारी द्वारा आधेश भी कर विया गया था तिन तो उसके बावजुद मेरे योजचक सही नहीं हो रहे थे और उसमें अंतिम संधर बनना था जिसकोई लेख पार बनना था जिसकोई कानून गो लेख पाल मनोज कुमार और चकवंदी करता कानून गो अनील कुमार द्वारा तैयार किया जाना था जिसके लिए वो अनेक वार इन से मिला तिन्तु उन्होंने जो है इसके बदले 20,000 रुपे रिश्फत की मांग की जो कौन थे दोना ये मनोज कुमार लेख पा पिलाल रिश्वत खोर कानून गो और लेख पाल को गरफतार कर बुलन शहर कोतवाली नगर पुलीस के हवाले कर दिया है वहीं दोनों के खिलाफ प्रश्चार निवारन अधिनियम के तहत मामला दर्च कर आकर जिर भीजा जा रहा है पंजाब के इसरे टीवी के लिए बु